जय हिंद दोस्तों, प्यारे बच्चों, मैं आपके लिए ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आज हम जिस पार्ट को उठा रहे हैं वो एक शानदार जबरदस्त पार्ट है। अगर आपने इस पार्ट को कवर किया पूरे सेशन में तो आप यकीन मानिए JEE एडवांस लेवल तक इस पार्ट का इस्तेमाल किया जाता है। मैं बात करने वाला हूं आज COMPONENDO AND DIVIDENDO रूल का। इस रूल का इस्तेमाल हम इलेवेंथ क्लास की math से लेकर के और IIT JEE एडवांस तक के क्वेश्चन में इसका इस्तेमाल करते हैं। इलेवेंथ में भी काम आएगा, स्कूल एग्जाम्स में काम में आएगा, ये सेम पार्ट आपके ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम में काम आएगा और ये सेम JEE मेंस और एडवांस, यानी कि हर जगह हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बेहतरीन पार्ट ये है। लेकिन बहुत सारे विद्यार्थियों का ये पार्ट इसलिए भी वीक रहता है क्योंकि किसी भी बुक में ये इसको डिटेल्ड वर्जन नहीं दिया हुआ है। आज मैं उस पार्ट को सिखाने के साथ साथ आपको उसका कनेक्शन भी सिखाऊंगा कि किस तरह से उसका कनेक्शन JEE लेवल के क्वेश्चन तक पहुंच सकता है। आ जाइए फटाफट बिना समय वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। देखो भाई, COMPONENDO AND DIVIDENDO की बात हम करें, मैं एक रेशियो उठा रहा हूं ए अपॉन बी, मैंने मान लिया कि वो सी अपॉन डी के इक्वल है। ये वाली बात हमने मान ली है कि ए अपॉन बी और सी अपॉन डी इक्वल है, यानी कि A is to B is equal to C is to D. अब इसी बात से मैं दो रिजल्ट निकालने वाला हूं भाई। मैं इस रिजल्ट में दोनों तरफ प्लस वन कर रहा हूं और सेम रिजल्ट मैं दोनों तरफ में माइनस वन कर रहा हूं। तो मेरे प्लस वन करने के बाद क्या होगा, जरा ध्यान से देखो। प्लस वन प्लस वन, मैं एलसीएम ले लेता हूं, तो A plus B upon B is equal to C plus D upon D. और जब मैं दोनों तरफ माइनस करूंगा तो माइनस वन करते ही A minus B upon B C minus D upon D, मैंने एलसीएम भी ले लिया। और अब अगर आप इन दोनों रिजल्ट्स को डिवाइड कर दो, दिस अपॉन दिस, तो देखो A plus B upon B में से बी और बी कैंसिल हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये बात चमकेगी कि A plus B upon A minus B होगा ये। और जब आप ये वाले पार्ट में इसका डिवाइड लगाओगे तो डी और डी कैंसिल होगा, तो that will become C plus D upon C minus D. अब आप थोड़ी देर के लिए मेरे कहने से इस पीले डब्बे को देखो और पीले डब्बे के बाद में हरे डब्बे को देखो, तो आपको ये फील होगा कि अगर ए अपॉन बी बराबर है सी अपॉन डी के, तो ये न्यूमरेटर और ये डिनोमिनेटर, तो इस जगह मैं न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर और whole upon numerator minus denominator कर दूं तो दोनों में खेल बराबर आ जाएगा। क्या आएगा बराबर? न्यूमरेटर यानी कि A plus denominator, numerator minus denominator is equal to C plus D, numerator plus denominator, numerator minus denominator, वही सेम चीज। इस रूल को हम बोलते हैं COMPONENDO AND DIVIDENDO। दो प्रोसेस COMPONENDO AND DIVIDENDO हम इस्तेमाल करके एक रिजल्ट हमने बना दिया आपके लिए। अब आपको बस ये रिजल्ट के दम पर मैं कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको करा रहा हूं, अब आप देखिए। आओ यार फटाफट शुरू करते हैं क्वेश्चंस। <clears throat> ये एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, मतलब जबरदस्त क्वेश्चन। रिसेंट टाइम पर अगर आप JEE मेंस लेवल का क्वेश्चन उठाओगे तो आपको महसूस हो जाएगा कि यार इतने लेंदी और कैलकुलेटिव क्वेश्चन, ओहो लुक एट दिस। एक तो क्यूबिक, ऊपर से उसके फैक्टर्स इतने जबरदस्त और धुआंधार, इसको कैसे संभाला जाए? आ जाइए जरा और देखते हैं इसमें क्या COMPONENDO और DIVIDENDO को सर लगा पाएंगे। आ जाओ जरा देखते हैं। सबसे पहली चीज 91 यहां पर भी दिखाई दे रहा है और 91 यहां पर भी दिखाई दे रहा है। तो मैं 91 को कॉमन अगर ले लूं तो that will become x cube plus three x. और दोस्तों दोनों चीजें जो माइनस की दिखाई दे रही हैं ये और ये, उनमें 341 मैं कॉमन ले लेता हूं। तो जैसे ही 341 कॉमन लेंगे तो ये चीज उधर जाने के बाद में that will become three x square, उधर जाकर के प्लस का हो गया, और ये चीज उधर गई तो ये प्लस का 1 हो गया। भाई दोस्ती कर लो, दोस्ती इसलिए कर लो क्योंकि जब तुम्हें ये लोग दिखाई देने लग जाए ना, एक्स क्यूब दिखाई दे रहा है, एक्स स्क्वायर का टर्म दिखाई दे रहा है, एक्स का टर्म दिखाई दे रहा है, फिर खत्म होते हुए दिखाई दे रहा है, यानी कि पावर 3 है, पावर 2 है, पावर 1 है और पावर 0 भी है एक्स की। तो आपको इसलिए याद होना चाहिए क्योंकि x प्लस वन का होल क्यूब और x माइनस वन का होल क्यूब JEE लेवल पर इसके एक्सपेंशन से ये पिक करना कि ये इसका होल क्यूब बन रहा है, कई चैप्टर्स में इस्तेमाल होता है और हमें ये देखना आना चाहिए। आप चाहो तो यहाँ पर a प्लस बी का होल क्यूब लगा लो और चाहो तो बाइनोमियल एक्सपेंशन की हेल्प से आप तीन पावर आपको दिखाई दे रहा है कैसे चलेगा। तो भैया a cube plus b cube plus three a b और a plus b, and that will become x cube plus three x square plus three x, और लास्ट में मैंने 1 लिख दिया। On the same note a cube minus b cube minus three a b और a minus b, and that will become x cube minus three x square plus three x minus one, plus minus plus minus alternate. तो अब आपको इन्हें देखो जरा ध्यान से, इस रिजल्ट को देखो, सभी प्लस के हैं, पहले क्यूब है फिर स्क्वायर है फिर पावर 1 है और फिर पावर खत्म, क्यूब है स्क्वायर है पावर 1 है फिर पावर खत्म, बस ऑल्टरनेट प्लस माइनस। तो प्लस माइनस अगर जा रहा है या ऑल्टरनेट तो एक्स माइनस वन का होल क्यूब, सारे प्लस जा रहे हैं तो एक्स प्लस वन का होल क्यूब। तो मुझे जब ये बात पता है और मेरे स्टूडेंट्स जब ये वाली बात समझ लेंगे कि हाँ भाई ऐसा होता है, तो उनको ये दिखेगा कि x cube plus three x upon three x square plus one and this is equal to three forty one upon ninety one.
और दोस्तों x cube plus three x, ये न्यूमरेटर है और ये डिनोमिनेटर है। हमें ये पता है कि न्यूमरेटर में अगर हम प्लस डिनोमिनेटर कर दें तो जैसे ही प्लस करोगे तो ये होल क्यूब का बन जाएगा ये प्लस के साथ, और जब माइनस का करोगे तो माइनस का ये वाला पार्ट और माइनस का ये वाला पार्ट, यानी कि ये माइनस बन जाएगा। तो जैसे ही आप COMPONENDO एंड DIVIDENDO लगाओगे, यानी कि न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर, सेम नोट पर न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर और whole upon numerator minus denominator. Question आपको सॉल्व करना है, आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आई विल वेट। तब जबकि ये बन चुका है x प्लस वन का होल क्यूब और ये बन चुका है x प्लस वन का होल क्यूब और ये बन गया है x माइनस वन का होल क्यूब। मैं चाहता ये हूँ कि आप वीडियो पॉज करें और पॉज करने के बाद में इसका आंसर निकालें, कमेंट करें, तब वीडियो आप आगे बढ़ाइए भाई। और अगर आप लगातार देख रहे हैं तो भी मैं चाहता हूं कि अब आपको ये प्लस करिए भाई, और जब ये प्लस करिए और भाई साहब इधर माइनस कर लीजिए, दोनों का रेशियो जो आएगा कुछ कैंसिल होगा और कैंसिल होने के बाद वो भी कुछ क्यूब बन जाएगा। जब क्यूब बन जाएगा, इधर भी क्यूब उधर भी क्यूब, तो क्यूब क्यूब हट जाएगा। और एक आखिरी बार अगेन COMPONENDO एंड DIVIDENDO लगाना है, अगेन COMPONENDO एंड DIVIDENDO रूल। फिर से वही COMPONENDO एंड DIVIDENDO लगाओगे तो क्या बन जाएगा भाई, COMPONENDO एंड DIVIDENDO, फिर से वही numerator plus denominator, numerator minus denominator. ये कब, जब आपको मिलेगा x plus one upon x minus one. याद रखना COMPONENDO एंड DIVIDENDO तभी लगता है जब लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड कुछ चीजें होनी चाहिए। अब जैसे ही अब आप लगाओगे तो left side will become numerator plus denominator, that will be two x, numerator minus denominator, minus cancel होकर के इधर वाला पार्ट आप निकाल ही लेंगे। फटाफट से सॉल्व करके आंसर बता दीजिए। मुझे ये कैलकुलेशन करने का मन अपने स्टूडेंट्स के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मुझे भरोसा है आपके ये कर लेंगे। और कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर चाहिए। Do that. <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आइए जरा। Now please look at this question. हमें x दिया हुआ है and the value of this हमसे पूछी गई है। एंड दोस्तों अब इस क्वेश्चन को JEE लेवल पर अगर मुझे ले जाना है तो मैं बहुत प्यार से और कहीं से भी ले जा सकता हूं। जैसे कि मैंने कहा कि भाई इसकी वैल्यू अगर p है, find equation of a line passing through the point p comma three and having slope p square. एक लाइन आ गई, मान लीजिए वो लाइन L1 है, तो मैंने कह दिया कि भाई उस लाइन L1 की दूरी बताइए किसी एक point minus p comma p से। कुल मिलाकर के जरूरत किसकी पड़ने वाली है, p की। अब ये क्वेश्चन तो अभी बहुत फंडामेंटल लेवल पर मैंने बताया, मैं तुम्हें ये क्वेश्चन ये भी तो पूछ सकता था कि भाई इंटीग्रेशन बताओ जीरो से लेकर के pi upon p sine x d x. चलो जी, मैं वही क्वेश्चन, मतलब अल्टीमेटली हमें वैल्यू किसकी चाहिए, पी की। हम उस क्वेश्चन को कहीं भी तोड़ मरोड़ कर पेश कर सकते हैं। अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है पहले वो सीखिए, फिर आपको ट्रिक बताएंगे। देखिए जरा, देख के लग रहा है x प्लस टू ए जा रहा है, x माइनस टू ए जा रहा है। यहाँ पर x, I should have write this, this is a printing error, x plus two b and upon में x माइनस टू बी। तो अब ऐसी स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, जो रिजल्ट है हमारे पास ध्यान से देखिएगा, x अपॉन में दोस्तों ये फोर ए बी लिखा है ना, this can be written as two a into two b. तो दोस्तों अब अगर मैं टू ए को नीचे ले आऊं एक बार तो ये बचेगा क्या यहां पर, this will be two b upon a plus b. जिस उत्साह से मैंने ये काम किया है उसी तरह से अगर मैं अब आपसे ये बोलूं कि सेम इसी तरह से भाई एक बार आप x अपॉन टू बी नीचे ले आओ, अब remaining part will be two a upon a plus b. अब आप यही चीज लगा दीजिए componendo and dividendo rule, componendo and dividendo, यहां पर भी लगा दीजिए componendo and dividendo, numerator plus denominator upon numerator minus denominator. चमका हमें कि क्यों लगाना है C and D, numerator plus denominator that will be three b minus three b plus a upon numerator minus denominator that will become minus होगा तो that will be b minus a. Similarly यहां पर भी componendo dividendo, x plus two b upon x minus two b दोस्तों, numerator plus denominator three a plus b upon numerator minus denominator, तो ये that will become a minus b. According to the question we need to add both. तो हम जैसे ही दोनों को ऐड करेंगे तो देखो यार three b plus a upon b minus a, यहां पर बी माइनस ए बनाने के लिए will have to take common minus, यहां से माइनस लिया, and this is three a plus b और whole upon a minus b, sorry b minus a. And now b minus a as LCM, look at this, three b plus a minus three a minus b, ये हो गया minus two a and that will be become minus two b, b minus a common मतलब कैंसिल हो जाएगा और टू कॉमन आ जाएगा, आंसर विल बी टू। अब अगर ये टू आ गया, जीरो से पाई बाई टू इंटीग्रेशन हो जाएगा, ये टू आ गया तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन जो भी चाहिए, स्ट्रेट लाइन की equation, ultimately now we are having value of p, that's it. उम्मीद आपको ये बात समझ आ गई होगी। Now look at this question, इस तरह के रूट वाला पैटर्न लॉगरिथम में बहुत इस्तेमाल होता है। मतलब मैं x ये दिया हुआ है and suppose this is p, if I say this is p and now you are asked something like this कि log x minus three to the base p is equal to find x. लो भाई p का इस्तेमाल करा दिया, लॉगरिथम का एक क्वेश्चन बना दिया। हो सकता है लॉग की इस वैल्यू को मैं m बोल दूं, जो आंसर आएगा इसका x का वैल्यू, मान लो मैंने उसको m बोल दिया, या अब यहाँ पर भी x, वहां पर x दे दिया है ना, तो इसलिए मैं उसको x का इस्तेमाल न करके मैं y लिख देता हूँ। Now find the value of y, this be the question. कहीं भी किसी भी तरह से हम इसको इस्तेमाल करके कुछ भी बना सकते हैं ना यार। तो आ जाइए देखिए जरा इस क्वेश्चन को कैसे हैंडल किया जाए। फिर वही कहानी है, ऑब्जर्वेशन, कुछ प्लस कुछ और वही कुछ वही कुछ, बीच में माइनस आ जाए, यानी कि दिस इज अ खेल of componendo and dividendo. Now for that आपको करना केवल क्या है, x अपॉन टू रूट, अब आप ध्यान से देखो इस हिस्से को क्या लिख सकते हो, टू रूट थ्री इंटू में two root five and that's it. तो अब आप इसके हिसाब से टू रूट फाइव इधर ले आइए और now it will remain only two root three upon root five plus root three. And same इसी तरह से इस चीज के लिए अब आप x upon two root three ले आइए, now it will become two root five upon root five plus root three. फिर से सी एन डी लगाइए, दोनों को ऐड करिए। इस सिचुएशन में हमेशा आंसर टू आता है, इस बात को आप चेक करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या इस वैरायटी के हर क्वेश्चन में आंसर टू ही आ रहा है, फटाफट बताइए। और अगर ऐसा मिले आपको तो क्या आप इस तरह के क्वेश्चन को अपने आप सॉल्व करके और कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आप डायरेक्ट बता सकते हो क्या यार? अगर हाँ तो फटाफट बताइए। Now look at this, मैं हिंट दूंगा, आपको करना होगा। जैसे अब एक रिजल्ट है हमारे पास, ये दो वेरिएबल में एक रिजल्ट है, हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करें वहां से कुछ हासिल होगा ऐसा नहीं। लेकिन अगर हम आप ध्यान से देखें इस रिजल्ट में a square plus b square के साथ ए बी अकेला आता हुआ अच्छा ना लगेगा, अगर टू ए बी आ जाए ना तो मजा ही आ जाएगा भाई। तो मैंने दोनों तरफ टू का मल्टीप्लाई कर लिया, तो this is fifty eight upon two into twenty one. मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी क्लियर हो गई होगी यार। अब अगर ये कहानी क्लियर है तो अब आप यहाँ पर जैसे ही COMPONENDO एंड DIVIDENDO लगाओगे ना भाई, तो ये बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर और नीचे numerator plus denominator will provide us this, and numerator minus denominator a square plus b square minus two a b, that will be a minus b का whole square. This is twenty nine यार। अब क्या बोलो भाई, दिस विल बी twenty nine plus twenty one और twenty nine minus twenty one. I don't think मुझे सॉल्व करना चाहिए यार। फटाफट आप सॉल्व करके एक आखिरी बार again COMPONENDO and DIVIDENDO rule लगाओगे। अगर आपको इसका आंसर बताना आ रहा है तो फटाफट, जैसे अगली बार COMPONENDO एंड DIVIDENDO लगाओगे ना तो भाई यहाँ पर क्या बचेगा, ये बचेगा ए प्लस बी और ये बचेगा ए माइनस बी।
ठीक है जी भैया। और जब a plus b a minus b बचा तो अब आप वापस लगाओगे तो numerator plus denominator will provide us a and numerator plus denominator will provide us b, मतलब टू ए और two b. From here we can find a result between a and b, यानी कि हम ए और बी के बीच का रेशियो निकाल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का उद्देश्य था कि कभी इस तरह का रिजल्ट देकर के आपसे पूछा जा सकता है कि भाई ए इज टू बी क्या होगा। अब तो रेशियो के क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी में भी बोर्ड एग्जाम में भी पूछे गए, पिछली बार के बोर्ड एग्जाम में प्रोबेबिलिटी में क्वेश्चन आया, तो कुछ भी इस तरह का अतरंगा देकर के आपको पूछा जा सकता है। वहां आपको बस ये देखना होगा कि क्या न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम जोड़ करके या घटा के कुछ फायदा ले सकते हैं। लेकिन याद रखिए ये तभी करना है जब बीच में इक्वल हो, यानी कि लेफ्ट साइड भी होनी चाहिए हमारे पास और राइट हैंड साइड भी होनी चाहिए हमारे पास। अगर ऐसा नहीं है तो हम ये काम नहीं कर सकते। <clears throat> ठीक है जी। अब मुझे लगता है कि इसको ये पचास हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा, कैंसिल होके ये पच्चीस हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, ये पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, ये दो का स्क्वायर हो जाएगा। तो अब स्क्वायर हटा लीजिए, मुझे उम्मीद है अब आप समझ गए होंगे। रेशियो है तो हम निगेटिव नहीं ले सकते, अदरवाइज हमें पता होता है कि एक्स स्क्वायर अगर बराबर है वाई स्क्वायर के तो एक्स की वैल्यू वाई नहीं, हम लोग प्लस माइनस वाई बोला करते हैं। लेकिन यहाँ पर रेशियो की बात है तो हम निगेटिव नहीं लेंगे ना रेशियो। ठीक है, अगला question, now look at this, componendo and dividendo में हम पहली बार ऐसा देख रहे हैं कि ट्रिग्नोमेट्री भी आ सकती है, मतलब सी एन डी का क्वेश्चन और trigonometry. Now please look at this question. अब ये क्वेश्चन ऐसे बन सकता है एग्जाम में भी, के की जगह पर यहाँ पर आपको हमसे के प्लस वन अपॉन के ऐसा करके पूछ सकते हैं कि भाई इसकी वैल्यू क्या है, इन दोनों का सम क्या है, रेशियो पी अपॉन क्यू है तो बताओ भाई पी इज टू क्या है, मतलब कुछ भी पूछ सकते हैं तुम्हें यहाँ पर के देने के बाद में। के दे देंगे तुम्हें, मान लो वहाँ थ्री दे दिया तो obviously three plus one upon three minus one, और फिर पी इज टू क्यू, तो वो पूछ लेंगे भाई पी और क्यू को प्राइम नंबर्स हैं, अब P square plus Q square बताओ। खूब आते हैं ऐसे क्वेश्चन जिन्होंने पी वाई क्यू लगा रखे हैं उनको दिख रहा होगा। तो ऐसे सिचुएशन में हमें क्वेश्चन कैसे हैंडल करना चाहिए, क्लू हमेशा यहाँ पर फिलहाल तो दिख रहा है ऑप्शंस में कि k plus one k minus one. तो ऐसी स्थिति में अगर हम इसे देखें तो sine two A upon sine two B and this is k, k मतलब के अपॉन वन ऐसा हम मान सकते हैं। Now use componendo and dividendo rule, componendo and dividendo, that will be sine two A plus sine two B और होल अपॉन में sine two A minus sine two B दोस्तों, k plus one k minus one. And now please look at this, sin C plus sin D, as you all know, S plus S, 2SC that becomes, so 2 sin this plus this upon 2, that will be A plus B, cos this minus this upon 2, A minus B. Now this is whole divided with S minus S, that will become 2CS, यानी कि 2 cos A plus A upon 2, यानी कि A plus B.
and sine ये माइनस ए यानी कि that will become a minus b. Two two common आकर के नीचे अपॉन टू वाले से कैंसिल हो गया यार। उम्मीद है आपको ये बात समझ आ गई होगी। And now here it is k plus one upon k minus one. And now look at this, two से टू कैंसिल होने के बाद this is tan of a plus b and the remaining part is cot of a minus b. और कॉट को this is cot of a minus b and cot को हम लिख सकते हैं this is also tan of a minus b and k plus one upon k minus one. तो नाउ प्रूफ का क्वेश्चन वो तो ठीक है, चलो भाई हमने प्रूफ कर दिया, <clears throat> लेकिन जेई में जब क्वेश्चन आएगा तो इस तरह से आ सकता है कि ये वाला दिया हुआ, के की वैल्यू दे दी यहाँ पर मान लो सेवन या फॉर एग्जांपल रूट सेवन या सेवन ही दे दिया, और अब आपसे पूछ लेंगे कि भाई ये वाली चीज अगर p अपॉन क्यू के रेशियो में है तो बताओ p प्लस क्यू क्या होगा, ऐसे करके क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, चलिए अगला question. Now this is a question जो JEE एडवांस 2022 में आया हुआ क्वेश्चन। एक्चुअली ये क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स नंबर का है। हो सकता है आप में से कुछ विद्यार्थी ऐसे होंगे जो इलेवेंथ क्लास के होंगे और लेक्चर देख रहे होंगे। अभी आपको केवल ये समझना है, ये क्वेश्चन समझ में ना आए कोई दिक्कत नहीं, अभी आपको ये समझ लेना है कि भाई अच्छा कॉम्प्लेक्स नंबर में भी सर ने एडवांस में इसका इस्तेमाल करवा दिया था। देखो कैसे, z एक रियल नंबर है, इस तरह से रियल नंबर है कि ये प्योरली रियल है, ये वाली चीज प्योरली रियल है। प्योरली रियल है इसका मतलब देखो ध्यान से, ऑब्जर्वेशन आपकी बननी चाहिए। Two plus three z plus four z square जो लिखा है ऊपर टू वैसा ही नीचे है यहाँ पर, ये थ्री जेड वैसा ही है, प्लस फोर जेड स्क्वायर वैसा ही है, बस केवल फर्क है यहाँ पर सेम चीज दिख रही है बट प्लस माइनस का फर्क है। और ये एक रियल है तो मैं मान लेता हूं कि ये कोई के नंबर है, के मतलब रियल है कुछ भी। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जिन्होंने कॉम्प्लेक्स पढ़ा है वो इस बात को समझ जाएंगे, बाकी लोग इस भाव को लेकर के आगे बढ़ेंगे केवल कि अच्छा एडवांस में भी कुछ इस्तेमाल होता है ऐसा। जब हमने ये देखा कि अगर न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर करेंगे भाई तो टू से टू ऐड हो जाएगा, ये इधर ऐड हो जाएगा, ये कट जाएगा, लेकिन जब घटाएंगे तो बहुत कुछ कट भी जाएगा। इसका मतलब दिस इज द टाइम कि COMPONENDO एंड DIVIDENDO लगाया जा सकता है। तो जैसे ही लगाया तो numerator plus denominator three z three z cancel होकर के that will become four plus eight z square. And now whole upon में न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर टू कट जाएगा, ये कट जाएगा, ये ऐड हो जाएगा, and this is six z and here it is k plus one upon k minus one. उम्मीद करते हैं कि आपको ये वाली बात समझ में आ गई होगी कि हमने यहाँ पर क्या किया है। एंड अगेन जो लोग चाहते ही हैं कि इस क्वेश्चन को ही किया जाए, this is also a real number. Complex number की प्रॉपर्टी है कि अगर कोई कॉम्प्लेक्स नंबर रियल है इसका मतलब z बराबर होता है z बार के। तो फिलहाल यहाँ से कुछ कॉमन ले लीजिए जो कैंसिल हो जाएगा ये, तो ये कॉमन होकर के यानी कि आ जाएगा two plus four z square upon three z, ये z है, this is equal to two plus four z square upon three z का होल बार। अगर प्योरली रियल है तो ये कंडीशन ट्रू होती है। अब यहाँ से जो स्टार्ट हो रहा है दैट इज कॉम्प्लेक्स नंबर। आप चाहो तो थोड़ा सा आगे बढ़ा लो वीडियो, क्योंकि अब आपके मतलब का नहीं है अगर ये वाला पार्ट आपने पढ़ नहीं रखा है तो, ठीक है। Now two plus four z square upon three z is equal to two plus four z bar का square upon three z bar. Cross multiplication six z bar plus twelve z bar z square. In fact मैं ये वाला काम करूंगा बट उससे पहले मुझे दिखाई दे, दे रहा है, मैं वो निपटाता हूँ। ये यहाँ पर दो से निपट गया, उम्मीद है आप समझ गए होंगे। टू मैंने कॉमन ले लिया, यहाँ से भी टू कॉमन ले लीजिए और थ्री और थ्री कैंसिल हो गए, तो that will become one plus two z square upon z and this is one plus two z bar square upon z bar. And now cross multiplication will help us, z bar plus two z bar z square is equal to z plus two z bar square और z। सब इधर ले आइए तो देखिए क्या हो जाएगा, z बार माइनस z आ जाएगा इधर, इसमें और उसमें कॉमन ले लीजिए तो प्लस का two z into z bar आ गया। अब यहाँ बचेगा z, ये बचेगा minus z bar is equal to zero. इन दोनों की हेल्प से देखोगे जरा ध्यान से तो माइनस कॉमन ले लो अगर आप, तो ये माइनस कॉमन लेने के बाद आ जाएगा z बार माइनस z एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में one minus two z into z bar is equal to zero. या तो ये जीरो या ये जीरो, ये जीरो हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता कि अगर ये जीरो हो गया इसका मतलब z और z बार दोनों बराबर हो गए, और z और z बार दोनों बराबर इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया है कि z जो है नॉन रियल नंबर है। नॉन रियल का मतलब इमेजिनरी है और इमेजिनरी नंबर है इसका मतलब z और z बार बराबर नहीं हो सकते। तो बस अब आपको यहां से जो कहानी मिलकर के आ गई है वो ये चीज आ गई। और अगर ये कहानी आपको क्लियर है तो देखिए भैया z into z bar this is mod z का होल स्क्वायर होता है भाई, यानी कि इससे यहाँ पता चल गया हमें कि वन बराबर आ गया टू मॉड z का होल स्क्वायर, तो मॉड z का whole square is equal to one upon two. हमसे क्वेश्चन में जो पूछा गया था that is also mod z का square and answer is one upon two. So this is the question. Main logic ये है कि अगर सी एन डी हम लगा लेते हैं तो ये क्वेश्चन बहुत आसान सा बन गया, और अगर सी एन डी नहीं लगाते हैं तो यही क्वेश्चन बहुत लेंदी था। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि क्यों सी एन डी लगाया सर ने। अगले क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। अब ये कुछ एक क्वेश्चंस ऐसे जो डिफरेंशिएशन में बोर्ड एग्जाम में दिखाई देते हैं, आ, लेकिन आप यकीन मानिए कि इसी क्वेश्चन को मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कन्वर्ट कर सकता हूँ। आप बहुत आसानी से बात समझते भी हैं कि हाँ भाई सीधी सी बात है, चार ऑप्शन देकर के आपको पूछा जा सकता है। प्रॉब्लम क्या है कि अगर बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है और आप इसको सॉल्व करने के लिए जाओ और ऐसे डिफरेंशिएट करो कि भाई इसको कॉस इनवर्स एक्स की तरह दिख रहा है, वो फॉर्मूला लगा दो minus one upon one plus x, minus one upon root के अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर, भाई साहब निपट जाओगे।
फिर वही कहानी है, आराम से समझना और कैसे इस्तेमाल करना है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के अंदर कुछ प्रॉपर्टीज की मदद से हम इसको सॉल्व करते हैं, लेकिन आपको बेस्ट तरीका बता रहा हूँ, सीएनडी चल रहा है इसलिए। ये लिखा हुआ है कॉस इनवर्स, जैसा कि हम जानते हैं कॉस इनवर्स पी अगर क्यू लिखा है इसका मतलब है कि पी की वैल्यू कॉस क्यू है। उसी नाते से x square minus y square upon x square plus y square is equal to cos of whatever it is tan inverse a. ऐसी स्थिति में ए कांस्टेंट है, ठीक है। अब हमें पता है कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम सेम चीज है, बस साइन का डिफरेंस है। We will have to use componendo and dividendo rule. Numerator plus denominator, जैसे ही हम दोनों को ऐड करेंगे तो वाई स्क्वायर कैंसिल होकर के two x square. Numerator minus denominator, जैसे ही आप माइनस करोगे तो X स्क्वायर कैंसिल होकर के माइनस का two y square. And here it is cos of tan inverse a plus one और होल अपॉन में cos of tan inverse a minus one, because यहाँ पर हमने वन कंसीडर कर रखा है। सी एन डी दोनों तरफ लगता है, इक्वल के इधर इधर दोनों तरफ लगाना पड़ेगा, नहीं तो नहीं लगेगा भाई। दोस्तों टू से टू कैंसिल होता हुआ दिख रहा है and this is the time जब हम इसको डिफरेंशिएट करते सीधा। हाँ, आप ये ये काम भी कर सकते हो कि हम x upon y is equal to, उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। X अपॉन वाई यहाँ पर माइनस लगा हुआ है, मैंने माइनस उधर भेज दिया, लेकिन चलो छोड़ो, आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं एक काम कर देता हूँ, x square y square and minus whatever it is same ऐसे ही रखा। एंड नाउ अब हम इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं। जैसे हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो वही यहाँ हो जाएगा वन अपॉन वाई की पावर फोर, आराम दे दीजिए वाई स्क्वायर को, that will become two x minus, अब आराम दे दीजिए X स्क्वायर को और इसका हो जाएगा टू वाई और d y by d x. दोस्तों राइट साइड में दैट विल बिकम जीरो, क्यों? क्योंकि this whole thing is constant, ये पूरी चीज इधर आएगी, दैट इज कांस्टेंट ना यार, तो कांस्टेंट तो भाई सब ए ही है, सब कुछ जीरो हो गया। अब आप आसानी से देख सकते हो y की power four will go in zero, and यहाँ पर जब आप सॉल्व करेंगे तो टू से टू कैंसिल होता हुआ दिखाई दे रहा है, X वाई कॉमन आकर के वो भी जीरो में समाता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि या तो X जीरो या वाई जीरो या दोनों जीरो, दोनों ही जीरो नहीं हो सकते। अगर दोनों जीरो हो गए तो इसका मतलब ये क्वेश्चन ही नहीं बन रहा होगा भाई। तो ऐसी स्थिति में d y by d x will be y by x, क्योंकि ये उधर जाएगा अपॉन में X डिवाइड होगा, hence proof. Come on to the next question, look at this. ये क्वेश्चन सेम होमवर्क रहेगा आपके लिए, सेम पैटर्न पर होमवर्क, और करके आप मुझे बताइएगा कौन सा पार्ट सही है, ठीक है। एंड नाउ अनदर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा पार्ट सही है आपको बताना है। एक अच्छा क्वेश्चन है ये, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कहानी बिल्कुल वैसी है जैसी मैंने आपको बताई थी, ठीक है जी। यहाँ पर एक ऑप्शन और डाल देता हूँ मैं, नन ऑफ दिस।
बताइएगा जरा कैसा रहा सेशन, ये भी बताना है। अभी हमने आपके लिए कंपाइल करने की कोशिश की है कि जहां भी COMPONENDO END DIVIDENDO लग सकता है वो आपको हमने बता दिया है। अब ये पार्ट आपके रजिस्टर पर नोट हो जाए, ढंग से प्रॉपर नोट हो जाए, और मुझे सेशन बता दो कि क्या ये हेल्पफुल रहा या नहीं रहा। मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। अपना ख्याल रखिए, मस्त रखिए खुद को, पढ़ाई करते रहो, माता पिता की बात मानो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, व्यस्त रहो यार। चलिए, थैंक यू।